हेलो स्टूडेंट्स, राजस्थान यूनिवर्सिटी के बीएससी पार्ट सेकंड में जूलॉजी के फर्स्ट पेपर में हम इन्वर्टिब्रेट्स की संरचना और उनके कार्य का अध्ययन करते हैं। फाइलम इकाइनोडर्मेटा में हम Cucumaria अर्थात सी कुकुम्बर समुद्री खीरे का अध्ययन कर रहे थे। लास्ट टॉपिक में हमने जनरल स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ लिया। आज हम Cucumaria के विभिन्न फिजियोलॉजिकल सिस्टम का कार्य की व उनकी संरचना का अध्ययन करेंगे। तो अगर हम संरचना देखें Cucumaria की तो जो इंटीरियर एंड होता है, अग्रभाग जो होता है, वह टेंटेकल से घिरा हुआ मुख होता है तथा पश्च भाग में एनल ओपनिंग होती है, अर्थात मुख से एनस तक के बीच में डाइजेस्टिव सिस्टम या डाइजेस्टिव ट्रैक्ट एक्सपेंड या विस्तृत रहता है, परंतु यह ज़्यादा अधिक विकसित नहीं होता। मुख क्योंकि टेंटेकल्स से घिरा हुआ है अतः यह अधिक स्पष्ट नहीं होता। सामान्यतः यह पाया गया है कि लगभग 15 आर्म्स जो होती हैं, फीडिंग आर्म्स या ब्रांच्ड जो टेंटेकल्स हैं, शाखित टेंटेकल हैं, जो कि झाड़ी के समान मुख को घेरे रहते हैं और ये स्फिंक्टर मसल्स द्वारा इनकी जो गति होती है वो कंट्रोल होती है। और इसके साथ ही साथ ये जो टेंटेकल्स होते हैं ये भोजन को महसूस करने में, डिटेक्ट करने में बहुत ही सक्षम होते हैं तथा भोजन को पकड़कर ये मुख तक ले जाने में सहायता करते हैं। अब अगर हम फीडिंग प्रेफरेंस की बात देखें या फूड देखें कि Cucumaria का फूड क्या है, तो जैसा कि लास्ट टॉपिक में हमने डिस्कस किया था, इनको जो समुद्री तल पर क्लीनर के रूप में भी कहा जाता है। ऊपर से जो अन्य समुद्री जीवों का बचा हुआ खाना आता है उनको ये क्लीन करते हैं या उनको ग्रहण करते हैं। इसके साथ ही साथ जो इनका फेवरेट फूड होता है वो फाइटोप्लैंक्टन्स होते हैं और जो स्मॉल क्रस्टेशियंस हैं वो और उनके एग या लार्वी होते हैं। कई बार ये नॉन लिविंग जो पार्टिकल्स होते हैं उन्हें भी ग्रहण कर लेते हैं। अब टेंटिकल्स से घिरा हुआ जो मुख होता है वह अंदर की ओर फेरिंग्स में खुलता है। फेरिंग्स वह स्थान होता है वास्तव में जो कि हार्ड होता है, स्केलेटल पार्ट इसमें उपस्थित होता है और साथ ही साथ यह मसल्स के लिए एक अटैचमेंट पॉइंट या संयोजन स्थल भी होता है, जिससे कि वे मसल्स टेंटिकल्स की विभिन्न गतियों को कंट्रोल कर सकें। सामान्यतः Cucumaria में जो फेरिंग्स है वह माउ इसोफेगस और उसके पश्चात अमाशय में कंटिन्यू रहती है। लेकिन अधिकतर स्पीशीज़ पाई गई हैं जो कि कुकुमेरिया की, उनमें फेरिंग्स सीधे ही इंटेस्टाइन में खुलता है, अर्थात ईसोफेगस, ग्रसिका और अमाशय अनुपस्थित होते हैं। तो जो देह गुहा का अधिकतम भाग जो होता है वो आंत्र द्वारा घेरा हुआ रहता है, जो कि आंत्र यहाँ पे बिल्कुल कॉइल्ड ट्यूब या लूप्स घेरे के समान यहाँ पर उपस्थित रहती है। और शरीर, इसकी लंबाई अगर हम देखें तो शरीर से लगभग तीन गुणा लंबी ट्यूब होती है इंटेस्टाइन और ये अंत में क्लोएकल चैम्बर के द्वारा एनस के द्वारा बाहर की ओर खुलती है। तो इस प्रकार से कुकुमेरिया में डाइजेस्टिव सिस्टम बहुत ही सिंपलेस्ट साधारण प्रकार का होता है, जैसा कि इस चित्र में आप देख सकते हैं। ये शाखित टेंटेकल्स हैं, किस प्रकार से इसमें शाखाएँ उपस्थित हैं और इनके मध्य में ओरल ओपनिंग या मुख होता है। इसके पश्चात मुख ये फेरिंग्स में ग्रसनी में खुलता है और अगर ग्रसिका जो कि सिर्फ एक जंक्शन होगा फेरिंग्स और स्टमक के बीच में, अमाशय थैलेनुमा संरचना, यहाँ से ये मसल्स जुड़ी रहती हैं जो कि टेंटेकल्स की गतियों को के लिए आवश्यक होती हैं, उसमें सहायता करती हैं। तो ये फेरिंग्स के साथ जुड़ी रहती हैं और स्टमक फिर इंटेस्टाइन में कंटिन्यू रहता है, जो कि बहुत ही अधिक कॉइल्ड या लूप या वलय के रूप में उपस्थित रहती है। इंटेस्टाइन का अंतिम भाग फूली हुई संरचना क्लोएका, जो कि स्टोरेज होगा अनडाइजेस्टेड फूड का और जिसे बाहर की ओर एनल ओपनिंग द्वारा त्याग दिया जाता है। तो यह कुकुमेरिया में सरलतम प्रकार का डाइजेस्टिव सिस्टम पाया जाता है। इसके पश्चात अगर हम अन्य तंत्रों का अध्ययन करें तो नर्वस सिस्टम में यह पाया गया है कि कुकुमेरिया में किसी भी प्रकार का वास्तविक ब्रेन या इस तरह की कोई संरचना उपस्थित नहीं होती है। परंतु यह देखा गया है कि अगर इस नर्व रिंग को या जो कि नर्व ब्रेन की अपीयरेंस है, एक नर्व रिंग के रूप में न्यूरल टिश्यू उपस्थित होते हैं जो कि ओरल कैविटी या माउथ के जो मुख गुहा है उसके चारों ओर सर्किल में रिंग या वलय के रूप में उपस्थित रहती हैं। वहाँ से अनेक जो नर्व्स होती हैं वो फेरिंग्स और टेंटेकल्स को जाती हैं और जिनकी कारण टेंटेकल्स गति करते हैं और भोजन को मुख की ओर धकेलते हैं। परंतु ये वास्तविक रूप से ये कार्य करने में सक्षम है या नहीं, क्योंकि यह देखा देखा गया कि अगर इस नर्व रिंग को रिमूव कर दिया जाता है तो भी जो cucumaria है या उसमें जो उपस्थित टेंटेकल्स हैं वो सामान्य रूप से गति करते हैं। अतः यह एक कॉन्ट्राडिक्शन या एक संदेह बिंदु बनता है कि वास्तविक ब्रेन या नर्व रिंग या नर्वस टिश्यू उपस्थित होते हैं या नहीं। इसके पश्चात नर्व रिंग से नीचे की ओर संपूर्ण देह की लंबाई में जो एम्बुलेक्रल ग्रूव्स होती हैं, एम्बुलेक्रल खांच होती हैं, प्रत्येक में एक मेजर या बड़ी नर्व पास होती है, वह जाती है और आगे जिसमें से अनेक ब्रांचेस या अनेक शाखाएँ निकलकर नर्व एंडिंग के रूप में स्किन को फैली हुई रहती हैं। तो मुख्य रूप से स्पष्ट जो नर्वस सिस्टम है वो यहाँ पर नहीं पाया जाता, गैंग्लियोनिक मास या गैंग्लियन स्ट्रक्चर यहाँ नहीं होते, परंतु नर्व रिंग और उनसे मेजर नर्व का एक्सटेंशन इसमें स्पष्ट होता है। इसके अतिरिक्त अन्य संवेदी अंगों की उपस्थिति स्पष्ट नहीं होती, लेकिन एपोडीडा ऑर्डर के जो कुछ होलोथीरिया एनिमल्स होते हैं उनमें संतुलन पुट्टिका अर्थात स्टेटोसिस्ट उपस्थित होती है। साथ ही टेंटिकल्स के आधारीय भाग में या उनके आधार पर आई स्पॉट के रूप में उपस्थित रहती है। तो नर्वस सिस्टम के अतिरिक्त अगर संवेदी अंगों की बात करें तो उनमें टेंटिकल्स के आधार पर आई स्पॉट और स्टेटोसिस्ट की उपस्थिति पाई जाती है। नेक्स्ट अगर सिस्टम में हम श्वसन तंत्र देखें तो इसके लिए cucumaria में स्पष्ट रूप से रेस्पिरेटरी ट्री पाया जाता है, जैसे कि इस डायग्राम में आप येलो कलर की ये संरचना देख सकते हैं, जो कि लीफ लाइक या बहुत ही अधिक शाखित होता है, अतः इसे रेस्पिरेटरी ट्री कहा जाता है। ये क्लोएका से प्रारंभ होकर ऊपर की ओर जो देह गुहा है उसमें फैले हुए रहते हैं। तो अगर हम संरचना देखें रेस्पिरेटरी ट्री की या रेस्पिरेशन की, तो ये जो रेस्पिरेटरी ट्री होते हैं मुख्य रूप से जब जो इनकरेंट वाटर है या जो जल धारा अंदर आ रही है उसमें से ऑक्सीजन ग्रहण करने या गैसियस एक्सचेंज में सक्षम होते हैं और यहाँ से ये गैसियस एक्सचेंज करके देह गुहा में उसे ऑक्सीजन को प्रवाहित कर देते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड एक्सकरेंट वाटर के वाटर में या बहिर्गमी जो जलधारा होती है उसमें छोड़ दिया जाता है। तो इस प्रकार से श्वसन हेतु स्पष्ट रेस्पिरेटरी ट्री या श्वसन वृक्ष इसमें पाए जाते हैं। तथा इसके साथ ही साथ यह देखा गया है कि जो रेस्पिरेटरी ट्रीज़ होते हैं उनका कार्य सिर्फ गैसियस एक्सचेंज न होकर नाइट्रोजनस वेस्ट को भी बाहर की ओर निकालना है। अर्थात अमोनिया के रूप में ये बहिर्गमी जो जलधारा होती है उसके साथ में कार्बन डाइऑक्साइड के साथ साथ नाइट्रोजनस वेस्ट अर्थात अमोनिया को भी बाहर की ओर त्याग देते हैं। और जो फैगोसाइटिक सिलोमोसाइट्स होती हैं, विशिष्ट कोशिकाएँ होती हैं, जो कि ठोस रूप में भी जो वेस्ट मटेरियल होता है, वे, वेस्ट होता है, उनको कलेक्ट करती हैं, वो भी इसमें उपस्थित होती हैं। तो यह स्पष्ट नहीं है कि रेस्पिरेटरी ट्री जो है वह केवल श्वसन से संबंधित है, क्योंकि इनका जो अन्य कार्य या सहायक कार्य है वह उत्सर्जन भी माना गया है। तो इस प्रकार cucumaria में हमने डाइजेस्टिव सिस्टम, नर्वस सिस्टम और रेस्पिरेटरी सिस्टम का अध्ययन कर लिया। आप डायग्राम्स नोट कर लेना, पीडीएफ के रूप में नोट्स उपलब्ध करा दिए जाएंगे, आप इनको कॉपी कर लेना। Thank you and have a nice time.